Hello friends, welcome to Stark Study Point. दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel Stark Study Point पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बायोलॉजी यानी जीव विज्ञान का इम्पोर्टेंट Question Paper. आप इस वीडियो में जो भी क्वेश्चन देखेंगे सभी क्वेश्चन जो है आने वाले बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है। आपको बोर्ड एग्जाम में भी इसी तरह का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को जरूर लास्ट तक देखिएगा। यदि आप physics, chemistry, math, biology, Hindi और इंग्लिश का Question Paper प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो आप हमारे website Stark Study Point dot com पर विजिट कर सकते हैं। दोस्तों वहां पर आपको जो है सभी विषयों का जो है Question Paper मिल जाएगा प्रैक्टिस करने के लिए, साथ ही साथ सभी विषयों का स्टडी मटेरियल भी मिल जाएगा अध्ययन करने के लिए। तो आप इस वेबसाइट पर एक बार ज़रूर विजिट कीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन बायोलॉजी का क्वेश्चन नंबर वन से। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन पूछ रहा है दोस्तों कि गर्भ निरोधक की प्राकृतिक विधियाँ किस सिद्धांत पर कार्य करती है। Natural process of contraception work on the principle of. तो कंट्रासेप्शन का जो नेचुरल प्रोसेस होता है दोस्तों, इसका मेन उद्देश्य रहता है कि ओवम और स्पर्म को जो है मीटिंग से बचाया जाए, यानी कि उनको मिलान होने से बचाया जाए। देखते हैं ऑप्शन में क्या है। ऑप्शन है कि अंडाणु एवं शुक्राणु के संगम को रोकने के सिद्धांत पर, तो यही इसका जो है सही आंसर होगा दोस्तों। तो एक का जो है सही आंसर होगा क, ठीक है, एक का सही आंसर होगा A, avoiding the chance of ovum and sperm meeting. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर दूसरा है कि अंडोत्सर्ग किस हार्मोन द्वारा प्रेरित होता है। Ovulation is induced by hormone call. तो ओवुलेशन जो होता है दोस्तों ये होता है एलएच हार्मोन के द्वारा, लुटेनिंग हार्मोन के द्वारा। जब इसका पीक हो जाता है एलएच पीक, जिसको कहते हैं एलएच सर्ज, जब एलएच सर्ज कंडीशन होता है तब ये जो है ओवुलेशन का जो है प्रोसेस स्टार्ट होता है, यानी कि ओवुलेशन इंड्यूस होता है। तो दो का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, एलएच हार्मोन यानी कि लुटेनिंग हार्मोन के कारण। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीसरा कि टी लिम्फोसाइट्स कहाँ उत्पन्न होता है। T lymphocytes are produce in. तो टी लिम्फोसाइट्स जो है दोस्तों ये जो है हमारे इम्यून सिस्टम से रिलेटेड सेल है, तो इसका जो निर्माण होता है ये होता है बोन मैरो कैविटी में, ठीक है। हिंदी में बोले तो अस्थि मज्जा में जो है टी लिम्फोसाइट्स का निर्माण होता है। तो तीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है कि हिस्टामिन संबंधित है, हिस्टामिन is associated with. तो हिस्टामिन है दोस्तों एक प्रकार का केमिकल है और ये जो है एलर्जी से रिलेटेड है। जब एलर्जी का कंडीशन बनता है तब ये जो ये जो केमिकल है हिस्टामिन, इसका रिलीज होता है। और ये किस सेल से रिलीज होता है, ये एसिनोफिल और बेसोफिल से रिलीज होता है हिस्टामिन, ठीक है। तो हिस्टामिन किससे रिलेटेड है, एलर्जी से संबंधित है। तो चार का सही आंसर होगा डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि रेबीज का टीका किसने खोजा था? Vaccine of rabies was discovered by. तो रेबीज जो है दोस्तों आपको मालूम होगा कि ये कुत्ते के काटने से जो है रेबीज बीमारी होता है और इसका वैक्सीन सबसे पहली बार जो है लुइस पास्चर के द्वारा खोजा गया था। ठीक है, तो पाँच का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी लुइस पास्चर ने सबसे पहले जो है रेबीज वैक्सीन का जो है खोज किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि पर्यावरण में मौजूद कुछ प्रतिजनों के प्रति प्रतिरक्षा तंत्र की अनुक्रिया क्या कहलाती है? The reaction against immune system by environmental antigen is called. तो इन्वायरमेंटल एजेंट और इम्यून सिस्टम के बीच जो केमिकल रिएक्शन होता है दोस्तों उसे कहते हैं एलर्जी कहते हैं। ठीक है, तो सिक्स का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी एलर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है कि एलर्जी के लक्षणों को कम करने हेतु निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? Which among the following is use to diminish the symptoms of allergy. तो आपको बताए थे दोस्तों कि एलर्जी के दौरान जो है हिस्टामिन केमिकल का जो है का स्राव होता है, यानी कि हिस्टामिन केमिकल का रिलीज होता है किस सेल के द्वारा? इसिनोफिल और बेसोफिल के द्वारा, और यही जो है एलर्जी को सिम्टम्स को जो है इंड्यूस करता है और इस सिम्टम्स के अंतर्गत आता है छींक आना, नाक से पानी बहना, ये जो है कॉमन सिम्टम्स होता है एलर्जी का। तो इसका इसको इस एलर्जी के सिम्टम्स को कम करने के लिए जो है एंटी हिस्टामिन मेडिसिन का यूज किया जाता है। तो सेवन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, एंटी हिस्टामिन जो है मेडिसिन का यूज करके जो है एलर्जी को सिम्टम्स को कम किया जा सकता है। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, पौधे में अर्धसूत्री विभाजन होता है इन प्लांट्स मियोसिस अकर। तो मियोसिस जो अकर होता है दोस्तों ये होता है एंथर में। ठीक है, एंथर जो है डिप्लॉयड सेल होते हैं और इसमें मियोसिस होता है और इसके बाद जो सेल बनती है उसमें जो है क्रोमोसोम की संख्या जो है आधी हो जाती है। ठीक है, तो एट का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर एंथर में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन कि डीएनए रेप्लिकेशन है, डीएनए रेप्लिकेशन इज, तो डीएनए रेप्लिकेशन जो है एक प्रकार का सेम डीएनए रेप्लिकेशन जो होता है सेमी कंजर्वेटिव तथा सेमी डिसकंटिन्यूअस तरह से होता है। ठीक है, तो नाइन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, सेमी कंजर्वेटिव एवं सेमी डिसकंटिन्यूअस प्रोसेस होते हैं, अर्ध संरक्षी तथा अर्ध असंत जो है प्रक्रिया के द्वारा जो है डीएनए रेप्लिकेशन होता है। तो नाइन का सही आंसर हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन कि निम्न में से कौन जनसंख्या नियंत्रण की जैविक विधि है? Which of the following is a biotic method of population control.
देखते हैं ऑप्शन में, ऑप्शन है दोस्तों पैरासाइटिज्म। पैरासाइटिज्म में क्या होता है दोस्तों, पैरासाइट जो होता है अपने होस्ट को जो है कई बार मार देता है, जिसके कारण जो है उसकी होस्ट की संख्या जो है कम हो जाती है। तो इस तरह से आप देखते हैं कि पॉपुलेशन कंट्रोल का जो है एक नेचुरल यानी कि जैविक विधि है, ये भी सही है। दूसरा है प्रीडेशन। प्रीडेशन में क्या होता है दोस्तों, शिकारी जो है अपने शिकार को पकड़ता है और उसको मार देता है, ये भी जो है एक प्रकार का जो है पॉपुलेशन कंट्रोल का बायोटिक मेथड है। तीसरा है डिजीज। ऑब्वियस डिजीज के कारण दोस्तों जीवों का जो है मृत्यु हो जाती है, इससे भी जो है पॉपुलेशन जो है कंट्रोल करते हैं। तो, तो इसका जो है सही आंसर हो जाएगा डी, इनमें से सभी। इन सभी मेथड के द्वारा जो है पॉपुलेशन को कंट्रोल किया जा सकता है। ठीक है, तो 10 का जो है सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 11 है कि मेथेनोजेंस निम्न में से क्या नहीं बनाते हैं। मेथेनोजेंस डू नॉट प्रोड्यूस. तो मेथेनोजेंस जो है दोस्तों एक प्रकार का आर्के बैक्टीरिया है, ये मीथेन को रिलीज करता है, हाइड्रोजन सल्फाइड को रिलीज करता है, कुछ मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को भी रिलीज करता है, लेकिन ऑक्सीजन को रिलीज नहीं करता है। ठीक है, तो 11 का जो है सही आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन को नहीं बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर 12 कि घनकंद का उदाहरण है, एग्जाम्पल ऑफ कॉर्म। तो कॉर्म का जो एग्जाम्पल है दोस्तों ये है कोकोलेसिया, कोलोकेसिया, जिसको कॉमन भाषा में ओल कहते हैं। ठीक है, तो 12 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, कोलोकेसिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13 है कि एक जीन के भिन्न रूप को क्या कहते हैं। The different form of gene are called. तो जीन के डिफरेंट फॉर्म को कहते हैं एलील, यानी कि alternate form of gene is called allele. तो 13 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, एलील। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14 है कि इनमें से कौन प्राकृतिक वायु प्रदूषक है, which is natural air pollutant. तो नेचुरल एयर एयर पोल्यूटेंट कौन होगा, तो ऑप्शन देखते हैं। पहला ऑप्शन है कि ज्वालामुखी से निकली गैसें। तो ज्वालामुखी से जो गैसें निकलती है दोस्तों ये ये भी जो है एक प्रकार का जो है नेचुरल एयर पोल्यूटेंट होता है। दूसरा है परागण। आपको मालूम होगा कि फ्लावरिंग प्लांट जो है उसमें पोलिनेशन होता है और पोलिनेशन के दौरान जो पोलन ग्रेन निकलता है, ये पोलन ग्रेन भी कई बार जो है एयर पोल्यूटेंट की तरह काम करता है। ठीक है, तो ये भी जो है नेचुरल एयर पोल्यूटेंट के कैटेगरी में आता है। तीसरा है डस्ट पार्टिकल, ये भी जो है दोस्तों एक प्रकार का जो है एयर पोल्यूटेंट है। तो 14 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, ऑल ऑफ दीज. इन सभी, ये सभी जो है एक प्रकार का जो है नेचुरल एयर पोल्यूटेंट है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15 कि आणविक कैंची जो डीएनए को एक विशिष्ट जगह पर कटता है क्या कहलाता है? Molecular scissors which cut cut DNA at specific sites is called. तो मोलिकुलर सीजर्स होता है दोस्तों, ये एक प्रकार के एंजाइम है, उस एंजाइम का नाम है रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियोजेज। तो रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियोजेज एंजाइम है जिसे मोलिकुलर सीजर्स कहते हैं, ठीक है, जो जो डीएनए को जो है एक स्पेसिफिक साइट स्पेसिफिक साइट से जो है स्पेसिफिक जगह से जो है कट करता है, ठीक है। तो 15 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, रेस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएजेज। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16 है कि द्विनिषेचन प्रक्रिया की खोज किनके द्वारा की गई? The process of double fertilization was discovered by. तो डबल फर्टिलाइजेशन का जो है दोस्तों डिस्कवर किया गया था, ये किया गया था नवासिन के द्वारा। तो 16 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, नवासिन के द्वारा। और डबल फर्टिलाइजेशन कहाँ देखने को मिलता है दोस्तों? ये देखने को मिलता है एंजियोस्पर्म जो है फ्लावरिंग प्लांट्स है उसमें जो है डबल फर्टिलाइजेशन देखने को मिलता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 है कि इनमें से कौन चेन प्रारंभन कोडोन है? Which of the following is chain initiation codon. तो चेन इनिशिएशन कोडोन है दोस्तों ये है ए यू जी, ठीक है। ये कोड किसके लिए होता है? ये कोड होता है एमिनो एसिड मिथियोनिन के लिए, मिथियोनिन के लिए जो है कोड होता है ए यू जी, ठीक है। तो सेवनटीन का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, ए यू जी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18 कि ग्रीन मफलर प्रदूषण किससे संबंधित है? Green muffler is related to pollution of. तो ग्रीन मफलर जो है ये नॉइज पोल्यूशन यानी ध्वनि प्रदूषण से जो है रिलेटेड है, ठीक है। तो 18 का सही आंसर होगा यहाँ पर सी, नॉइज पोल्यूशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 है कि मानव जीनोम परियोजना की खोज किसने की? Human genome project was discovered by. तो ह्यूमन जीनोम प्रोजेक्ट को दोस्तों सबसे पहली बार डिस्कवर किया गया था, ये किया गया था फ्रांसिस कॉलिंस एंड रॉड्रिक के द्वारा। तो 19 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर A, Francis Collins and Rodrik. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20 है कि भ्रूणपोष की उत्पत्ति किससे होती है? Embryo sac is created by which of the following. तो एम्ब्रियो सैक का जो निर्माण होता है दोस्तों ये होता है मेगास्पोर के द्वारा, ग्रुप बीजाणु से जो है एम्ब्रियो सैक का निर्माण होता है। तो 20 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, मेगास्पोर।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 21, इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि बच्चों में मंगोलिज्म या डाउन सिंड्रोम होने के क्या कारण है? डाउन सिंड्रोम और mongolism in child is due to, तो ये जो है दोस्तों डाउन सिंड्रोम जो है एक प्रकार का क्रोमोसोमल डिसऑर्डर है और ये जो सिंड्रोम होता है ये क्रोमोसोम 21 क्रोमोसोम पर एक एक्स्ट्रा क्रोमोसोम बन जाता है, जिसके कारण ट्राइसोमी कंडीशन देखने को मिलता है और इसी ट्राइसोमी के कारण जो है डाउन सिंड्रोम देखने को मिलता है। तो 21 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, ट्राइसोमी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, कि इनमें से किस क्रिया के से डीडीटी की सांद्रता अगली पोषी स्तर में बढ़ती है? Concentration of DDT increases in next trophic level by which process. जो डीडीटी होता है दोस्तों एक प्रकार का केमिकल है और इसका छिड़काव करते हैं मच्छर को भगाने के लिए, ठीक है। लेकिन ये जो है दोस्तों पर्यावरण में पोल्यूटेंट का काम करता है, क्योंकि ये पूरी तरह से जो है पर्यावरण में डिग्रेडेबल नहीं होता है, अपघटन इसका नहीं होता है, जिसके कारण इसका कंसंट्रेशन एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में लगातार बढ़ते रहता है और ये जो बढ़ता है ये बायोमैग्निफिकेशन के कारण जो है एक ट्रॉफिक लेवल से दूसरे ट्रॉफिक लेवल में बढ़ता है इसका कंसंट्रेशन, ठीक है। तो 22 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी बायोमैग्निफिकेशन, जैव आवर्धन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 कि बीटी विष का प्रभाव किस कीट वर्ग पर होता है? On which insect group BT toxin is effective. Option है लेपिडोपेट्रॉन, कोलेप्टेरॉन, डिप्टेरॉन। इन सब ये जो है दोस्तों इंसेक्ट का ग्रुप है और इन सभी ग्रुप पर जो है बीटी टॉक्सिन का जो है प्रभाव पड़ता है, ठीक है। तो 23 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, इनमें से सभी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 24 कि सर्टोली कोशिकाएं किस हार्मोन द्वारा नियंत्रित होता है? Sertoli cell are regulator by regulated by hormone. तो सर्टोली सेल जो है दोस्तों ये सेमनीफेरस ट्यूबुल्स में पाया जाता है और इसका मेन काम है जो शुक्राणु बनता है, स्पर्म बनता है, उसको पोषण प्रदान करना, ठीक है। तो ये सर्टोली सेल जो है दोस्तों स्पर्म को जो है नरिशमेंट प्रदान करती है। तो इसका जो है कंट्रोल किसके द्वारा होता है? इसका कंट्रोल होता है फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन के द्वारा, जिसे शॉर्ट में एफ एस एच कहते हैं, फॉलिकुलर स्टिमुलेटिंग हार्मोन। तो 24 का सही आंसर होगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 है कि शुक्राणु जनन की प्रक्रिया में शुक्राणु का उत्पत्ति कहाँ से होता है? Spermiation is the process of the release of sperm from. तो स्पर्मिएशन प्रोसेस में स्पर्म का जो रिलीज होता है ये होता है सेमनीफेरस ट्यूब्यूल से, ठीक है। तो 25 का सही आंसर होगा यहाँ पर ए, सेमनीफेरस ट्यूब्यूल से, यानी कि शुक्रजनक नलिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 26 कि माला डी क्या है?
What is Mala D? तो माला डी जो है दोस्तों एक प्रकार का जो है कंट्रासेप्टिव पिल्स है, ठीक है। तो 26 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर बी, गर्भ निरोधक गोलियां है। और इसका यूज दोस्तों प्रेगनेंसी से बचने के लिए किया जाता है और ये कंट्रासेप्टिव, कंट्रासेप्टिव का एक केमिकल मेथड होता है, ठीक है। तो 26 का जो है यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा बी, कंट्रासेप्टिव पिल्स है, गर्भ निरोधक गोलियां है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27 कि ओपेरिन तथा हाल्डेन ने किस विकास सिद्धांत को दिया था? Oparin and Haldane give the theory of evolution. तो ओपेरिन और हल्डाने के द्वारा दोस्तों इन्होंने जो है केमिकल इवोल्यूशन थ्योरी को दिया था। इनके द्वारा जो है कि जैव का जो विकास हुआ है, ऑर्गेनिज्म का जो इवोल्यूशन हुआ है, तो इसमें जो है केमिकल के द्वारा ही जो है जैव विकास हुआ है। तो इस सिद्धांत को दिया था ओपेरिन और हेल्डाने ने, यानी केमिकल इवोल्यूशन थ्योरी के दिया था। तो 27 का सही आंसर होगा यहाँ पर सी, रासायनिक विकास का सिद्धांत दिया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29, सॉरी क्वेश्चन नंबर 28 होगा दोस्तों। 28 नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि पहला मानव जैसा प्राणी को कहा गया, the first human like being the humanoid was, was called. तो पहला मानव जैसे देखने वाले जो है, देखने वाले होमिनिड को दोस्तों कहा गया था होमो हैबिलिस, ठीक है। ये जो है होमो हैबिलिस मानव, मानव विकास का पहला ऐसा स्ट्रक्चर है होमो हैबिलिस जो मानव की तरह दिखाई देता था, ठीक है। तो 28 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर ए, होमो हैबिलिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 29 होगा कि मिलर प्रयोगशाला में क्या बनाए थे? Miller prepared in laboratory. तो मिलर ने दोस्तों जब इन्होंने अपना एक्सपेरिमेंट किया था, तो अपने एक्सपेरिमेंट के द्वारा सबसे पहले इन्होंने एमिनो एसिड को बनाया था, ठीक है। तो 29 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर भी एमिनो एसिड को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 30 है कि डायनासोर किस काल में थे? Dinosaur found in the era of. तो डायनासोर का जो एरा था दोस्तों ये था जुरासिक पीरियड में, ठीक है। अभी जिस तरह से हर एक जगह ह्यूमन का राज है दोस्तों, एक समय ऐसा था जिसको कहते हैं जुरासिक पीरियड, उस समय में हर जगह आपको जो है डायनासोर ही देखने को मिलता था। इस पर एक मूवी भी बनी है दोस्तों, अगर आप ज़्यादा ज्ञान लेना चाहते हैं, डायनासोर के बारे में जानना चाहते हैं, तो एक मूवी है जुरासिक पार्क, जो हॉलीवुड मूवी है, आप इनको देख सकते हैं। उसमें जो है बहुत अच्छे ढंग से सम-, समझाया गया है कि किस तरह से जो है डायनासोर का जो है एक समय पर पूरी धरती पर उनका राज था, ठीक है, और किस तरह से उनका जो है अंत हुआ, इन सभी के बारे में जो है दिखाया गया है जुरासिक पार्क में, तो आप एक बार देखिएगा, ठीक है। तो 30 का जो है सही आंसर होगा, होगा यहाँ पर जुरासिक पीरियड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 31 है कि प्रतिरक्षा तंत्र को पूर्ण रूप से दमन करने के लिए कौन सी कोशिका उत्तरदायी है? For complete suppression of immune system which among the following cell is responsible. तो उस सेल का नाम है दोस्तों सप्रेसर टी सेल, ठीक है। सप्रेसर टी सेल एक ऐसा सेल है जिसके पास क्षमता होती है कि वो पूरे इम्यून सिस्टम को जो है सप्रेस कर सकता है, ठीक है। तो 31 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर सी, निरोधी टी कोशिका में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 32 कि निम्नलिखित में कैंसर कौन है? Which among following is cancer. देखिए दोस्तों यहाँ पर जो है लिपोसा है, लिपोसा इसका सार्कोमा होता है, पूरा नाम जो होता है लिपोसार्कोमा, ये एक प्रकार का कैंसर है दोस्तों। ये जो है लिपोसार्कोमा जो है कैंसर, ये जो है आपको फैटी सेल में देखने को मिलता है, ठीक है। दूसरा है ल्यूकेमिया, ल्यूकेमिया ये काफ़ी खतरनाक कैंसर है दोस्तों, जिसको ब्लड कैंसर भी कहते हैं। तीसरा है लिम्फोमा, लिम्फोमा भी जो है ये हमारे लिम्फेटिक सिस्टम में होने वाले कैंसर का नाम है लिम्फोमा, ठीक है। तो ये सभी जो है दोस्तों कैंसर का प्रकार है, ये सभी जो है कैंसर का रूप है। तो ठीक है, तो 32 का जो है सही आंसर होगा यहाँ पर डी, इनमें से सभी, यानी कि लिपोसार्कोमा हो गया, ल्यूकेमिया हो गया और लिम्फोमा हो गया, ये सभी जो है कैंसर का एक कैंसर का रूप है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33 कि निम्न में से निम्न में भारतीय गाय का कौन सा वैज्ञानिक नाम है? Which among the following is scientific name of Indian cow. तो इंडियन काउ का जो है साइंटिफिक नाम है दोस्तों बॉस इंडिकस। ये जो है इंडियन काउ का जो है साइंटिफिक नाम है। ये आस्केरिस लुम्बेरिकस, ये जो है आस्केरिस है। ये प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है जो एक प्रकार का प्रोटोजोआ है, मलेरिया इसी के कारण होता है। और एपिस डोर्सटरा ये जो है मधुमक्खी का जो है एक प्रजाति का जो है साइंटिफिक नाम है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है सही आंसर हो जाएगा बॉस इंडिकस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 34 कि निम्न में कौन सा ड्रग्स अवसाद एवं अनिद्रा में उपयोग किया जाता है? Which among the following drugs used in mental depression and insomnia. Option है दोस्तों एफेटामिन, दूसरा है लाइसर्जिक एसिड डाइथाइलेमाइड, तीसरा है बेंजोडाइजापिन। तो ये सभी जो है दोस्तों इसका यूज किया जाता है मेंटल डिप्रेशन में और इंसोम्निया से बचने में। तो 34 का जो है सही आंसर होगा डी, इनमें से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 है और ये जो है इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 35 है कि एड्स एक एसटीडी है, इसका संचार होता है। AIDS is STD which is transmitted through. तो एसटीडी का फुल फॉर्म होता है दोस्तों सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज। तो एड्स आपको मालूम होगा जो है एचआईवी वायरस से होता है और ये किसके द्वारा ट्रांसमिटेड होता है? ब्लड ट्रांसमिशन के थ्रू, थ्रू जो है कंटामिनेटेड सिरिंज के थ्रू, थ्रू जो है सेक्सुअल कंटेंट्स और सेक्सुअल इंटरकोर्स के द्वारा। तो इन सभी के द्वारा जो है इन सभी के द्वारा जो है दोस्तों एड्स का जो है ट्रांस ट्रांसमिटेड होता है, ट्रांसफ़र होता है, ठीक है, एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में, ठीक है। तो थर्टी फाइव का जो है सही आंसर होगा डी, इनमें से सभी द्वारा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।